बिसमिल्लाइ रहाँ रहीम असाम लेकम स्टोरेंट्स मीद करते हैं आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे चैप्टर नमबर सैवन में आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो क्वाड्याटिक एक्वियन है क्वाड्याटिक एक्वियन हमार पास क्या होती है यह बैटा हमार पास एक सैकिंड डिगरी होती है जैसे अगर मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर हमार पास एक्स केयर की फार्म होती है जैसे आपको डेफिनेशन में भी नजर आ रहा है था एक्वियन आप सैकिंड डिग इसके अंदर हमार पास real number होते हैं A, B और C के यहां पे हमार पास दो values आती हैं A और B की values आती हैं जैसे हम इसको questions में करेंगे तो आपको clearly समझ आ जाएगी अभी हम देखते हैं कि इसके applications हमार पास होती क्या है कैसे हम इसको find करते हैं तो next हमार पास क्या है X square A, X square plus B, X plus C is equal to 0 यह हमार पास एक equation है जैसे अभी मैंने आपको बताया कि quadratic equation जो होती है वो हमार पास square की form होती है हमने linear equation में पढ़ा है कि हमार पास X होता है X की value हमने find की है लेकिन यहां पे हमार पास X square भी है यह real number होते हैं जब हम इसको quadratic equation को solve करते हैं तो हमार पास 2 numbers आते हैं ठीक है तो quadratic equation और linear equation सेम है इसके 3 method है एक method है हमार पास factorization का, दूसरा method है हमार पास completing square का और third हमार पास topic है quadratic equation, sorry quadratic formula अब हम जो first कर रहे हैं वो हम कर रहे है method of factorization method of factorization होती क्या है factorization हम कैसे find करते हैं तो factorization हमार पास एक technique होती है जिससे हम quadratic equation को solve करते हैं जैसे आपको एक factor नजर आ रहा है यह factor हमार पास 30 का है तो 30 को basically कैसे हम find करेंगे तीन तरीके से 2, 3 और 5 के साथ भी कर सकते हैं इनको multiply करें तो हमार पास 30 आ जाता है जैसे A, B और C अब A, B और C को हम multiply करें तो हमार पास A, B और C आता है अब यह हमार पास एक factor है के जैसे हमार पास A, B और C होता है और A, B, C को हम कैसे find करते हैं यह हम find कर सकते हैं जिस तरह हम रपास एक question है हम एक example के साथ करते हैं । यह example हमार पास 3, X-15, Y अब देखें solution के अंदर हम रपास 3X है तो 3 देखें हम रपास 3 multiply हो रहा है X के साथ और 15 के अगर हम हुच सही factor बनाएं तो यह हम रपास 2, 3 और 2, 5 और Y यह तीनों को मिला के हम रपास 15 है तो इनका जो अगर आप common चीज देखें हाइस्ट factor तो highest factor हम हम रपास कहा है 3 कैसे 3 है देखें आपको last equation में नजर आ रहा है 3X-15Y is equal to 3 into X-15Y यह हम रपास एक factor बन गया है हमें पता चल गए कि यह highest factor है और यह common चीज है जैसे एक example के साथ और हम exercise का question करते हैं आपको clearly समझ आ जाता है तो इसमें 7.1 है इसके अंदर हमारे पास एक question है factorization का जो X-square plus 7Y 7X plus 12 is equal to 0 अब इसके अंदर हमारे पास 3 values हैं कौन-कौन से हैं A, B और C A और B और C की यह 3 values हैं मैंने एक diagram से आपको clearly समझा भी दिया है कि यह हमारे पास क्या है आपने एक mean चीज करनी है A को multiply करना है C के साथ जब भी अपने factorization करनी है तो 3 equations होंगी 3 values होंगी, real number होंगे तो आपने हमेशा first को end वाली value के साथ मतलब A को C के साथ multiply करना है तो जो answer आएगा 12 अब यहाँ बारा answer आ रहा है तो आपने दो ऐसे factor लेने है जिनको multiply करके 12 आए और जमा करके या minus करके center वाली value आजे ठीक है आपको clearly समझ आ रही है कि multiply करें तो 12 plus करें तो 7 यह last में आपको नजर भी आ रहा है कि यह हमारे पास दो ऐसे factor बन गए है ठीक है दो ऐसे factor बन गए है जिनको multiply करें तो 12 और plus करें तो 7 आजे ठीक है यह आपको समझ आ गई है अब इसी तरह हमारे पास जो होता है next हम question के अंदर solve करेंगे यह हमारे पास आ जेगे x square plus 4x plus 3x plus 12 यह question की हमने factorization कर दिया है ठीक है जब factorization कर लेने है तो आपने x को common ले लेना है x को common किया तो x plus 4 plus 3x plus 4 is equal to 0 अब अलग अलग 0 की equal है तो आपके पास जो दो values आ जाएंगी ठीक है इसी तरह question number 2 है यह आपने हुच से solve कर लेना है अभी हम question 7.3 करते हैं 7.3 के अंदर जो factorization है वह मैं आपको करके दिखाती हूँ यह हमार पास minus की value आगी है ठीक है अब minus की value को कैसे हमने find करना है अब यहाँ पे हमार पास a is equal to 1 b is equal to minus 4 c is equal to minus 21 तो बैटा वो ही चीज़ वो ही procedure हमने same इसी के अंदर करना है क्योंकि फैक्टरization है तो इसके अंदर आपके पास जो आपने first value को c के साथ multiply करना है तो वो आजएगा minus 21 तो minus 21 कैसे कौन से दो factor होंगे जिनको multiply करें तो 21 हाए plus या minus करें तो minus 4 आए तो आपको समझ आ रही होगी कि plus करके minus 4 हाए multiply करके minus 21 तो यह दो factor है हमारे पास minus 7 और plus 3 के जब minus 7 plus 3 को multiply करें तो minus 21 आएगा minus 7 plus 3 करेंगे तो हमारे पास minus 4 आएगा क्योंकि बड़ी value के साथ minus है ठीक है next हमने उसी तरह question के अंदर solve करना है हमने x के और minus 7x plus 3x minus 21 यह हमारी factorization हो गी है अब हमने x को common ले लेने और x minus 7 plus 3 x minus 7 तो यह equal आज़ता है यह हमारे पास x minus 7 और x plus 3 के दो factor आगे है दोनों के equal रखेंगे 0 के और हमारे पास 2 real number आगे है 2 values आगे है x is equal to 7 और x is equal to minus 3 इसी तरह question number 4 है यह question को आप देखें तो equal के अंदर 2 values है आपने simple solution के अंदर करना क्या है इनको आपने equal कार लेना है आपने इन दोनों को कठा करना है इन दोनों equations को कठा करेंगे equal करेंगे 0 के अब plus 2 x और minus 18 x को जब आप solve करेंगे तो minus 8 x आएगा अब आपने 2 ऐसे factor बनाने है अब a is equal to 1 है b is equal to minus 8 c is equal to 15 अब आपने first को end वाली के साथ multiply करना है तो आज एगा 15 अब 2 ऐसे factor लेने हैं 2 ऐसी values लेनी हैं जिनको multiply करें तो 15 आए plus या minus करें तो minus 8 आए तो वो आपको बेटा नजर आ रहा है कि minus 5 और minus 3 ये 2 ऐसे factor हैं जिनको multiply करेंगे तो plus 15 और plus minus करेंगे तो 8 इसी तरह example हमार पास है 7.5 वो question बेटा आपने solve कर लेना है जो previous question है वो solve आदा किये उसके आगे आपने कर लेना है ठीक है अब इस question को आपने कैसे solve करना है इसको बेटा simple आप लोगोंने multiply कर देना है इसको x minus 1 को और x plus 5 को तो आपको नजर आ रहा है कि हमार पास कौन सी values बन जएगी x square plus 5 x minus x minus 5 तो आपने x x values को solve कर लेना है plus 4 x minus 5 7 को दूसरी साइड पर लाएंगे तो solve करेंगे तो आपके पास एक equation बन जएगी वो ही जो आपकी previous questions की बनीगे है ठीक है उसी तरह आपने solve करने है दो ऐसे factor बनने हैं जिनको multiply करें तो 12 आएं जिनको plus और minus करें तो 4 आएं अब यहां पर आपको नजर आ रही हैं कि दो ऐसी values हैं जिनको multiply करें हैं तो हमारे पास 12 है plus minus करेंगे तो 4 है आपने simple question की factorization कर लेनी है इसी तरह आपने इनको solve कर लेना है जैसे हमारे पस दो values आजएंगे आपको कुछ assignment send कर रही हैं बटाई यह कुछ questions है same as this ऐसे ही question है और thank you so much